तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग के मोबाइल में एक हिडन फीचर होता है, या बोल सकते हैं एक फीचर होता है जिसका नाम है Sleeping apps. दोस्तों ये फीचर क्या होता है, कैसे यूज़ करते हैं, एक्चुअल में इसका यूज़ होता क्या है, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले तो Sleeping apps जो फीचर है, इस फीचर का मेन यूज़ ये है कि अगर कोई भी, अगर आप बहुत सारी ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेते हैं और कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जिनको आप यूज़ नहीं करते हफ्तों तक, महीनों तक, और वो डाउनलोड ही रहती है, तो उन ऐप को सिस्टम ऑटोमेटिक डिटेक्ट करके उसको स्लीपिंग ऐप्स में डाल देता है। आपने देखा होगा कुछ टाइम बाद आपको किसी की ऐप्स की नोटिफिकेशन आनी बंद हो जाती है, जो पहले बहुत आती थी, और एकदम से नोटिफिकेशन आना बंद हो जाती है। फिर वो ऐप आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो तो भी, तो वो होता है स्लीपिंग ऐप की वजह से। अगर आप कोई भी ऐप्स को यूज़ नहीं करते ज़्यादा टाइम तक, तो वो स्लीपिंग ऐप्स में ऑटोमेटिक चले जाता है और उसके बाद आपको कोई नोटिफिकेशन उसकी नहीं आती। बट जब आप उसको यूज़ करेंगे एक टाइम, तो वो वहाँ से वो हट जाता है। तो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ ये फीचर आपको कहाँ मिलेगा, कैसे यूज़ करते हैं और एक्चुअल में ये वर्क कैसे करता है। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको स्लीपिंग ऐप का फीचर के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि सैमसंग के मोबाइल में प्री इंस्टॉल रहता है। उसके लिए आपको जाना होगा अपने इस मोबाइल के सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है डिवाइस केयर का। आपको डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पे जाना है। Then यहाँ पर जाना है आपको बैटरी वाले ऑप्शन पे। Then यहाँ पर जाना है आपको ऐप पावर मैनेजमेंट में। आप जैसे ही उसमें जाएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है स्लीपिंग ऐप्स का। आपको जैसे उस पर क्लिक करेंगे स्लीपिंग ऐप्स में, तो आपको वहाँ पर आपको कुछ बताएगा, उसके बारे में बताएगा। स्लीपिंग ऐप्स देखिएगा आप, this app won't run in the background, they may not receive update और और सेंड नोटिफिकेशन। मतलब इस जहाँ जो ऐप्स इस आपके ऑप्शन के अंदर या सेटिंग के अंदर जो मिल रही हैं, उस ऐप को, उस ऐप की आपको ना नो की नोटिफिकेशन आएगी, ना ही वो बैकग्राउंड में रन होगा। इससे आपकी बैटरी सेव होती है स्लीपिंग ऐप से। तो ये ऑप्शन ऐसे वर्क करता है। यहाँ पर होता क्या है दोस्तों, कुछ ऐप को आप चाहें तो अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं और चाहें तो बैकग्राउंड से ऑटोमेटिक ऐड हो जाती है। लाइक आप देखेंगे जाए मैंने यहाँ पर इंस्टाग्राम को अपने अपने आप से ऐड करा है तो यहाँ पर आ गया यूज़र एडिट। जो भी ऐप मैंने मैंने ऐड करी तो वहाँ पर आ गया यूज़र एडिट, और जो सिस्टम ने करी है तो वहाँ पर आ गया automatic edit, automatic edit, user edit, automatic edit. तो ये आ चुका है दोस्तों। अब इसमें होता क्या है, अगर आपको कोई ऐप को ऐड करना है तो यहाँ पर जाना है आपको प्लस वाले आइकन पे। प्लस वाले आइकन पे सारी ऐप मिल जाएंगी, आप यहाँ से उसको ऐड कर सकते हैं एक एक ऐप को। उसके बाद दोस्तों अगर आप किसी ऐप को आपको हटाना है तो यहाँ रिमूव में जाके हटा सकते हैं। और एक चीज़ हो, जो ऑटो एडिट है, लाइक आप देख रहे हैं यहाँ पर फ़ोन वाली जो ऐप है, या बोल सकते हैं माई जियो, एम एक्स प्लेयर, ऑटो एडिट है। अब ये हटाने के ऑटोमेटिक कैसे हटेंगे, लाइक जो ऐप मैं बहुत दिनों से यूज़ नहीं करूँगा तो बाय डिफ़ॉल्ट स्लीपिंग ऐप्स में आ जाएगी। अगर उनको हटाना है हमें, उनको हटाने के लिए जैसे वहाँ पर आपने देखा माई जियो वाली, मैं यहाँ पर माई जियो को ओपन कर लूँगा।
मैं जैसे ही यहाँ पर माई जियो को ओपन कर लूँगा तो ऑटोमेटिक वो ऐप वहाँ से स्लीपिंग ऐप से हट जाएगी, क्योंकि अब मैंने उसको एक बार यूज़ कर लिया है। अब मुझे इनकी नोटिफिकेशन आना चालू हो जाएगी बाय डिफ़ॉल्ट। ये उस ऐप को ही रखता है यूज़र एडिट में या बोल सकते हैं ऑटो एडिट में, जो आपने बहुत टाइम से यूज़ नहीं करी। जो ऐप आप यूज़ कर लेंगे बाय डिफ़ॉल्ट वो वहाँ से हट जाएगी। आप देखेंगे अब मैं स्लीपिंग ऐप्स में वापस आ चुका हूँ। वापस आने के बाद अब मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। आप देखेंगे यहाँ से माई जियो हट गया है क्योंकि मैंने उसको खोल लिया है। ऐसे ही मैं अगर एम एस प्लेयर को भी खोल लूँगा, फ़ोन को भी खोल लूँगा तो ये सब वहाँ से हट जाएंगे। ये उन्हीं ऐप को रखता है जो आप ज़्यादा यूज़ नहीं करते। अगर आपको इंटरनली कोई ऐप को ऐसा रखना है या फिर कोई ऐप आपकी ज़्यादा खाती है, लाइक यहाँ पर आप जाएंगे, यहाँ पर आपने जाना है यहाँ पर बैटरी यूजेस में। बैटरी यूजेस में आप देखेंगे कौन सी ऐप अगर आपकी ज़्यादा खा रही है, लाइक यहाँ पर गूगल, व्हाट्सअप बिजनेस या फेसबुक आपका ज़्यादा खा रहा है, आप चाहते हैं कि ये बैकग्राउंड में ना रन ना हो, इनकी नोटिफिकेशन हम मुझे नहीं आए, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है आपको ऐप मैनेजमेंट में, यहाँ जाना है स्लीपिंग ऐप में। स्लीपिंग ऐप में जाने के बाद आपको प्लस के आइकन पे जाना है और आपको उन ऐप को यहाँ पर ऐड कर देना है। लाइक यहाँ पर मैं फेसबुक को ऐड करना चाह रहा हूँ तो मैं यहाँ जाता हूँ फेसबुक पे। फेसबुक कहाँ गया फेसबुक, तो यहाँ पर मुझे अपना फेसबुक को ढूंढ के यहाँ पर ऐड कर दूंगा तो मुझे फेसबुक की नोटिफिकेशन भी नहीं आएगी और बैकग्राउंड में नहीं चलेगा, जिससे मेरे मोबाइल की बैटरी भी सेव होगी। आप देख रहे हैं मिल गया है। मैं इसको ऐड कर दूंगा तो यहाँ पर न्यू करके ऐड भी आ जाएगा और यूज़र एडिट भी आ जाएगा। इससे सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि आपकी बैटरी सेव होती है और फालतू की नोटिफिकेशन नहीं आती जो ऐप को यहाँ पर रखेंगे। और आपको अगर कुछ ऐप्स ऐसी हैं जिसको आप मल्टी यूज़ नहीं करेंगे ज़्यादा टाइम तक भी, बट अगर आप चाहते हैं कि उनकी नोटिफिकेशन बंद ना हो, आपको कोई भी नोटिफिकेशन बंद ना हो, तो आपको उस, उसको इस उसमें डालना होगा apps does not want to be put in sleep. In app को स्लीप मोड पे ना डालें तो आपको यहाँ पर उसको डाल देंगे तो वो ऐप स्लीप मोड पे नहीं जाएंगी। तो दोनों फीचर बहुत ही काम के हैं दोस्तों। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ बताना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, या कुछ मुझसे पूछना चाहते हैं कोई क्वेश्चन दोस्तों, आप मुझसे कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं आपको डेफिनेटली उसका जवाब ज़रूर दूंगा दोस्तों। और हो सके तो मेरे वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, तो प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, ताकि आपको और लेटेस्ट अपडेटेड मिले जो कि मेरे चैनल से हो दोस्तों। तो थैंक यू दोस्तों।